नमस्कार, टेक्निकल एजुकेशन से जुड़ी हुई तीन खबरों के साथ आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने। एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से तीनों खबरों को हम डिस्कस करेंगे। तो जो तीन खबरें हैं डिप्लोमा एजुकेशन सेक्टर की, उन्हें या एजुके या टेक्निकल एजुकेशन सेक्टर की, उन्हें हम डिस्कस करेंगे जो डिप्लोमा प्लस बीटेक दोनों से जुड़ी हुई हैं। एक एक करके तीनों खबरों पर चलते हैं। सबसे पहली खबर जो है वो आपके सामने है। इस खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश में जो प्राविधिक शिक्षा है, ये अब इसका जो पाठ्यक्रम है वो हिंदी में भी उपलब्ध होगा। ऐसा, ऐसी खबर आ रही है कि उत्तर प्रदेश की टेक्निकल एजुकेशन का जो जो पूरा पाठ्यक्रम है वो हिंदी में उपलब्ध होगा। अब ये ये स्पष्ट नहीं है कि सिर्फ ये डिप्लोमा के लिए होगा या बीटेक के लिए भी होगा। जहाँ तक मेरी उम्मीद ये है कि ये, क्योंकि डिप्लोमा तो लगभग भी हिंदी में होता ही था ऑलरेडी, तो ये बीटेक के लिए खबर होगी कि अब आप बीटेक हिंदी में कर सकेंगे। हिंदी माध्यम से भी बीटेक उत्तर प्रदेश में शुरू होने वाली है और डिप्लोमा तो ऑलरेडी हिंदी माध्यम से चल ही रहा था। हिंदी माध्यम में आप लिख सकते थे या इंग्लिश में लिख सकते थे, हिंदी में भी लिख सकते थे। अब हिंदी माध्यम के लिए, प्योरली हिंदी माध्यम के लिए भी मतलब व्यवस्था की जा रही है। इस, इससे होगा क्या, इस अगर ये खबर कंक्रीट होती है, सही निकलती है, तो इसका प्रभाव क्या होगा? यूपी बोर्ड के छात्रों को लाभ हो जाएगा। यूपी बोर्ड के छात्र आसानी से जो फर्स्ट ईयर में बीटेक में एडमिशन लेते थे या डिप्लोमा फर्स्ट ईयर में आते थे, तो, तो उन्हें थोड़ा सा, उन्हें क्योंकि इंग्लिश में प्रॉब्लम होती थी, तो इस वजह से उनका लाभ होगा। हिंदी भाषा का डेवलपमेंट होगा इससे। टीचिंग की जो प्रोसेस है उसमें थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, थोड़ा चेंजमेंट आएगा, क्योंकि जो हिंदी भाषी टीचर्स हैं वो, क्योंकि छात्र ज़्यादातर हिंदी भाषी होते हैं, तो अब मातृभाषा में पढ़ाने पर बच्चों पे ज़्यादा बेहतर तरीके से समझाया जा सकता है with respect to the any other language. और उसका जो रिफ्लेक्शन भी अच्छा आएगा, इसका फीडबैक भी अच्छा होगा, बच्चों को समझ में भी अच्छा आएगा, तो टीचिंग रिफ्लेक्शन भी अच्छा होने वाला है। तो ये एक खबर है, ये महत्वपूर्ण खबर है जो कि आज अभी टेक्निकल एजुकेशन से संबंधित आज के समय में आपको पता होनी चाहिए। और इससे, इससे आप, आप, आपके सरोकार पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसे आप समझ सकते हैं। और ये महत्वपूर्ण खबर है आज की। और इसके बाद जो नेक्स्ट खबर है वो है, अगली खबर आपके सामने है। अगर अगली खबर है कि एक माह के अंदर सभी टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स उत्तर प्रदेश के वाईफाई कर दिए जाएंगे। ऐसा, ऐसा सरकार की मंशा है, ऐसी प्राविधिक शिक्षा विभाग की मंशा है कि एक माह के अंदर। ये बड़ी अच्छी खबर है, ख़ासतौर से डिप्लोमा के इंस्टीट्यूट्स जो हैं, जो पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट्स हैं प्रदेश के अंदर, सरकारी और गैर सरकारी, अर्ध सरकारी और गैर सरकारी, सारे के सारे आपको एक माह के अंदर वाईफाई करने होंगे, जिससे ऑनलाइन लर्निंग की जो, जो प्रोसेस है वो बेहतर हो जाएगी। ऑनलाइन टीचिंग और लर्निंग दोनों में इम्प्रूवमेंट होगा, क्योंकि अभी जो कोविड काल में जो ऑनलाइन टीचिंग और लर्निंग का जो भी सिनेरियो रहा है सबके सामने, उसमें कुछ कमियां पाई गई। तो सबसे पहला तो ये ये रहा कि वाईफाई और डेटा उपलब्ध नहीं था इंस्टीट्यूट्स के पास और as well as well as students के पास, ख़ासतौर से पॉलिटेक्निक्स में और डिप्लोमा कॉलेज के छात्रों को। तो वो समस्या इस एक महीने में अगर ये खबर सही है तो सत्य हो जाएगी और ये मतलब ये ये जो कमी है ये समाप्त हो जाएगी। नेक्स्ट खबर, अगली खबर इम्पोर्टेंट है, क्या है? स्वरोजगार पर जोर देना। सेल्फ जो सरकारी रोज़गार या प्राइवेट रोज़गार या किसी कंपनी में जॉब करने के बजाय आप अपने आप में स्वरोजगार, जिसे स्टार्टअप बोलते हैं, स्टार्टअप पर जोर दिया जाएगा। और इस, इसके तहत दो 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 नोडल यूनिवर्सिटीज़ को एच बी टी यू कानपुर और M M T U Gorakhpur, इन दोनों को दो से पाँच स्टार्टअप को अगले छः महीने में रजिस्टर करने के लिए का लक्ष्य दिया गया है कि आपको इतने स्टार्टअप को रजिस्टर कराना है। अब स्टार्टअप होता क्या है, ख़ासतौर से डिप्लोमा के स्टूडेंट्स के लिए ये ये थोड़ा सा नया टर्म्स होगा, ये ये नया टर्म होगा, उनकी समझ में थो, थोड़ा सा हो सकता है कि ना सुना हो। वैसे स्टार्टअप आजकल बहुत पॉपुलर वर्ड है, भारत सरकार की योजना भी चल रही है startup India, stand up India. तो जो स्टार्टअप क्या होता है कि अगर स्टूडेंट किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज से पास आउट होने के बाद उसके पास दो रास्ते होते हैं कि वो दो रास्ते चुन सकता है, या एक रास्ता होता है नौकरी करने का, दूसरा रास्ता हो सकता है अपना खुद का पैशन फॉलो करके या उसके उसके मन में कोई इनोवेटिव आइडिया है उस आइडिया को इम्प्लीमेंट करके अपनी बिजनेस को खड़ा करना। तो स्टार्टअप कन्वेंशनल बिजनेस नहीं बल्कि अपने तरीके से अपने आइडिया को आ, को बिजनेस आइडिया में को, को अपने करियर में तब्दील करना या अपने बिजनेस में तब्दील करना ही स्टार्टअप होता है। और छोटे-छोटे स्टार्टअप्स तमाम भारत में इस समय ख़ासतौर से आईआईटी, आईआईटी, एनआईटी और बड़े इंस्टीट्यूट्स के जो जो छा, पास आउट छात्र होते हैं वो आजकल इस ओर बहुत इंक्लाइंड हो रहे हैं स्टार्टअप की तरफ। और इसी के इसी चीज़ को दृष्टिगत रखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने भी टेक्निकल एजुकेशन में स्टार्टअप को महत्व देने के लिए अगले छः महीने तक स्टार्टअप पर जोर देने के लिए, स्वरोजगार पर जोर देने के लिए, जो किसी पे डिपेंडेंट ना रहे, वो किसी कंपनी या सरकारी नौकरी या, या, या किसी भी किसी भी एनजीओ के अंदर नौकरी करने के बजाय वो वो खुद के कैपेबिलिटी को डेवलप, खुद की कैपेबिलिटी का इस्तेमाल करके, खुद के टैलेंट का इस्तेमाल करके अपना एक यूनिक बिजनेस आइडिया को इम्प्लीमेंट करके एक यूनिक सा बिजनेस मॉडल इस समाज को दे, देश को दे, जिससे देश और समाज का भला हो सके और वो तमाम सारे लोगों को रोज़गार पैदा कर सके। वो सिर्फ अपने रोज़गार, खुद को रोज़गार न दे बल्कि तमाम सारे छात्रों को भी अपने अपने अंडर में रोज़गार दे सके। तो इसको, इसी को बोलते हैं स्टार्टअप। और जो जो कि भारत सरकार भी और प्रदेश सरकार भी कौशल विकास के माध्यम से इन सब चीज़ों पर काफ़ी ज़ोर दे रही है। तो एक ये ये यही तीन खबरें थी और, और इन तीनों खबरों की पुष्टि के लिए ये आपका हिंदुस्तान का जो अखबार है हिंदुस्तान का, उसका ये स्क्रीनशॉट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसमें लिखा हुआ है हिंदी में प्राविधिक शिक्षा का पाठ्यक्रम शुरू होगा, है ना। क्या क्या बदलाव होंगे? सभी तकनीकी संस्थानों में वाईफाई की सुविधा उपलब्ध होगी। स्वरोजगार के अवसर मुहैया कराने के लिए छः माह तक अभियान चलेगा। तो ये कहा गया है उत्तर प्रदेश की पॉलिटेक्निक एवं तकनीक संस्थानों प्राविधिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में हिंदी भाषा में शुरू करने की तैयारी की गई है। छात्र छात्राओं के व्यक्तिगत विकास, संचार कौशल और रोजगार परक व्यावसायिक दक्षता विकास और स्वरोजगार के अवसर मुहैया कराने के लिए अगले माह अगले छः माह में अभियान चलेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के निर्देश के प्राविधिक शिक्षा विभाग के संबद्ध ये अभियान चलाए जाएंगे। इसमें ये सारी चीज़ें कही गई हैं, है ना। तो सभी पॉलिटेक्निक और तकनीक संस्थानों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को वाईफाई की सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी और, और इसी तहत एच बी टी यू कानपुर और गोरखपुर के एम एम टी यू को दिसंबर 2021 तक दो से पाँच स्टार्टअप को रजिस्टर कराने के निर्देश दिए गए हैं। तो ये स्टार्टअप वाईफाई और हिंदी में आपका टेक्निकल एजुकेशन का पाठ्यक्रम, ये तीन खबरें थी। आप अगर आप सबको ये खबरों आपने हमारे वीडियो को सुना और आपने इन खबरों से अगर आपको लाभ हुआ है और आपको बेहतर लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप देख रहे हैं वहाँ हमें लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। हाँ, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।